तो रिसेंटली ड्रॉप हुआ था deadpool एंड wolverine का teaser और उसको देख के हम सबने अपने अपने प्लान्स अभी से बनाने शुरू कर दिए कि ये पिक्चर हम किसके साथ देखने जाने वाले हैं।
मेरे को जाना पड़ेगा।
तो teaser से ये तो क्लियर हो गया है कि ये deadpool की mcu में ऑफिशियल एंट्री होने वाली है और इस मूवी से हम बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट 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 अगर आपको ये नहीं पता कि wolverine या deadpool कौन है और इस मूवी की इतनी हाइप क्यों है, या फिर आपके फ्रेंड्स ऑलरेडी प्लान कर चुके हैं ये मूवी देखना लेकिन आपको नहीं पता कि वो सब इतना एक्साइटेड क्यों है, तो उसके लिए आपको एक क्विक फ्लैशबैक दे देते हैं। तो देखो, मार्वल कॉमिक्स पे बेस्ड ना दो यूनिवर्सेस हैं। एक marvel cinematic universe जिसमें avengers हैं जैसे Captain America, Captain Marvel, Iron Man, Thor, Doctor Strange, Black Widow, Hawkeye, Wanda, Vision और इनके साथ साथ ही Guardians of the Galaxy, Ant Man और लोकी, बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर। तो इन सारे कैरेक्टर्स की स्टैंड अलोन मूवीज हैं जिसमें इनके ओरिजिन की स्टोरी है और इसके साथ साथ ही इनकी इंटरकनेक्टेड स्टोरीज भी चलती रहती हैं, उस पर भी मूवीज आ चुकी हैं। अब नेक्स्ट आ जाता है x men का यूनिवर्स जो कि mutants का यूनिवर्स है जिसमें professor X, Magneto, Wolverine, Pyro, Beast, ये सारे कैरेक्टर्स। तो अब deadpool का कैरेक्टर कहाँ पे बिलोंग करता है?
आइए देखते हैं।
तो deadpool का कैरेक्टर हमें फर्स्ट टाइम देखने के लिए मिला था x men ओरिजिन्स wolverine मूवी में, और वहां पे पहले वो एक मर्सनरी होता है लेकिन उस पर कुछ एक्सपेरिमेंट वगैरह होता है जिससे उसको वेपन 11 बना दिया जाता है। फिर wolverine और deadpool की फाइट होती है और उसमें वो मर भी जाता है। तो इस सबका रेलेवेंस ये है कि x men की जो पहली मूवीज होती थी वो twentieth century Fox studio produce करते थे। टाइम बदल चुका है और डिज्नी ने उन्हें एक्वायर कर लिया है। तो पहले दोनों फ्रेंचाइजी साथ साथ में एग्जिस्ट करती थी लेकिन बीच में ना तो कोई इनका कनेक्शन था, ना उनका कोई लिंक था और ना ही किसी ने ऐसा इमेजिन भी किया था कि कभी इन दोनों का कुछ क्रॉसओवर होगा। लेकिन ये सब कुछ चेंज हुआ जब मूवीज में रैंडमली छोटे छोटे हिंट्स ड्रॉप किए जाने लगे, जैसे कि क्विक सिल्वर का कैरेक्टर जो x men में पीटर मैक्सिमॉफ था पर mcu में वांडा का भाई भी होता है। फिर Doctor Strange multiverse of madness आई जिसमें multiverse का कॉन्सेप्ट और अच्छे से दिखाया और उसमें तो professor x को ही दिखा दिया गया। और अभी कुछ टाइम पहले ही रिलीज हुई द मार्वल्स मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में भी बीस्ट की अपीयरेंस दिखाई गई, इवन professor x का नाम भी लिया गया। तो ये सारे हिंट्स तो अभी थोड़े टाइम पहले से आने शुरू हुए हैं, लेकिन इस सबसे अलग ही deadpool के कैरेक्टर पे दो मूवीज आ चुकी थी और उसमें x men ओरिजिन्स वाले deadpool से कोई भी लिंक नहीं दिखाया था। तो ये एक बिल्कुल ही सेपरेट स्टोरी चल रही थी जिसमें x men के रेफरेंसेस जरूर थे। तो अब जब teaser आ गया deadpool एंड wolverine का तो सबको पता चल गया कि हाँ ये तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवी होने वाली है और ये मार्वल के सिनेमैटिक यूनिवर्स को x men के यूनिवर्स से कनेक्ट करेगी, लेकिन डिज्नी स्टाइल। तो अगर आपको ये मूवी देखनी है तो लास्ट रिलीज भी कुछ इंपॉर्टेंट मूवीज देखनी पड़ेंगी स्टोरी को समझने के लिए और सबके बीच में क्लूलेस ना होने के लिए। अब इसमें कैच ये है कि कुछ तो होते हैं डाई हार्ड फैंस जिन्होंने 13 की 13 x men की पूरी मूवीज देख रखी हैं, जिन्होंने marvel cinematic universe की भी 33 मूवीज देख रखी हैं और 10 Web Series के 12 सीजन्स भी देख रखे हैं। तो उन्होंने तो mcu और x men यूनिवर्स को घोट के पिया हुआ है, तो उनको तो बाय हार्ट पता है कि कौन कौन कैरेक्टर है, किसका क्या लिंक है और किसका क्या रेफरेंस होने वाला है। तो इनको थोड़ा सा साइड हटा देते हैं। अब आते हैं कुछ ऐसे लोग जिनको थोड़ा बहुत तो पता है, मतलब बेसिक्स क्लियर है लेकिन एडवांस लेवल पे नहीं है।
ये बड़ी अच्छी बात कही।
और इनके बाद आते हैं कुछ ऐसे लोग जिनको एक परसेंट भी आइडिया नहीं है।
कहाँ से आते हैं ये?
तो अगर प्लान कर रहे हो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ देखने जाने का तो पहले इंटरेस्ट डेवलप करना पड़ेगा ना, और इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए कुछ मूवीज तो दिखानी पड़ेंगी। तो अगर टाइम की कोई कमी नहीं है और चाहते हो कि हाँ कैरेक्टर इंट्रोडक्शन बढ़िया तरीके से हो जाए और deadpool एंड wolverine देखते टाइम आपकी गर्लफ्रेंड आपसे कम सवाल पूछे, तो उसके लिए इस ऑर्डर में ये मूवीज दिखा सकते हो। सबसे पहले आ जाती है x men, जो सारे म्यूटेंट से इंट्रोडक्शन करा देगी, सेबर टूथ का कैरेक्टर आ जाएगा, टोड का कैरेक्टर दिखा देगी जो हमें deadpool एंड wolverine में दिखने भी वाले हैं। नेक्स्ट है x men 2, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पायरो का कैरेक्टर के बारे में जानना है तो ये मूवी देख सकते हो। वैसे x men जो देखता है उसके बाद एक्स टू देख ही लेते हैं। नेक्स्ट है x men ओरिजिन्स wolverine, बहुत इंपॉर्टेंट मूवी जिससे ये पता लग जाएगा कि हाँ wolverine के अंदर क्या-क्या क्वालिटीज है और इस मूवी से wolverine का कैरेक्टर अच्छे से समझ आता है। नेक्स्ट मूवी है x men फर्स्ट क्लास, अगर टाइम ही टाइम है तो जरूर देखो, अगर टाइम की थोड़ी सी शॉर्टेज है तो ऑप्शनल है, लेकिन ये मूवी एक अच्छा बेस बनाती है और एक लिंक भी देती है। और उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवी है X Men days of future past, जिससे
Your little cinematic universe is about to change forever.
Next है ऑफ कोर्स deadpool 1 एंड deadpool 2। अब जिसको mcu के बारे में कोई भी आइडिया नहीं है तो उनको देखनी पड़ेगी दी avengers, जिससे उनको mcu के कैरेक्टर्स और लोकी के बारे में आइडिया हो जाएगा। अब सिंस deadpool एंड wolverine के teaser में टीवीए को दिखाया है, टीवीए यानी टाइम वेरिएंस अथॉरिटी, तो उनके बारे में जानने के लिए loki season 1 देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर सीजन 1 देख रहे हो तो सीजन 2 तो साथ साथ देख ही सकते हो। बट अगर किसी के पास इतना टाइम नहीं है और शॉर्ट में समझना चाहते हैं तो वो सिर्फ ये चार मूवीज देख सकते हैं, X Men Origins Wolverine, X Men Days of Future Past, Deadpool 1 and Deadpool 2। क्योंकि हो सकता है कि deadpool एंड wolverine में टीवीए का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हो जाए और जिन लोगों ने loki season 1 या सीजन 2 नहीं देख रखा है तो उनको भी आइडिया मिल जाए कि ये टीवीए का कॉन्सेप्ट कहाँ से आ रहा है। अब इसके अलावा अगर ये क्वेश्चन है कि क्या logan देखनी चाहिए या नहीं, तो अपना दिमाग फालतू उलझाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि logan जो है वो एक अलग ही timeline में चल रही है और रियान रेनॉल्ड्स ने खुद ही कहा था कि वो logan की timeline के साथ बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करेंगे, तो उससे कोई कनेक्शन नहीं होने वाला। तो deadpool एंड wolverine के इवेंट्स नेचुरली logan की timeline से पहले ही होंगे। और इसके अलावा अगर आपको हर चीज का आइडिया है, हर चीज का पता है, तो आपको पता है कि मार्वल का फेज 5 चल रहा है और उसकी स्टार्ट ही deadpool एंड wolverine से होने वाली है, क्योंकि इसमें 2027 में आने वाली avengers secret wars को भी टीज करा गया है। तो teaser से रिलेटेड क्विक थ्योरीज ये हैं कि सबसे पहले तो deadpool 2 में जब deadpool का कैरेक्टर केबल का टाइम ट्रैवल डिवाइस ले लेता है तो वो टाइम में पीछे जाके एक्सफोर्स के कुछ मेंबर्स को बचाता है, अपनी गर्लफ्रेंड को बचाता है और x men ओरिजिन wolverine वाले अपने वेरिएंट को मार भी देता है। और similarly X Men Days of Future Past में भी wolverine के कैरेक्टर की वजह से timeline पूरी चेंज हो गई थी, तो हो सकता है इसीलिए टीवीए की एंट्री इस पिक्चर में दिखाई गई है। और ये भी हो सकता है कि हमें इन दोनों कैरेक्टर्स के और भी वेरिएंट्स देखने को मिल जाए, जिससे multiverse का कॉन्सेप्ट और ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा और इनके क्रॉसओवर का कॉन्सेप्ट भी स्ट्रांग हो जाएगा। और ये भी हो सकता है कि ओरिजिनल कॉमिक्स के काफी सारे रेफरेंसेस दिखाए गए हों, जैसे कि wolverine का पैच कैरेक्टर जो कि कॉमिक्स में उसके लिए कवर आइडेंटिटी होता है, तो हो सकता है वो भी देखने के लिए मिले और उसमें wolverine के एक अलग वेरिएंट के लिए हो सकता है एक नया एक्टर भी देखने के लिए मिले। इन सारी थ्योरीज के अलावा एक बीटीएस सीन पहले ही लीक हो चुका है जिसमें wolverine और deadpool की आपस में बहुत फाइट होने वाली है। अब ये फाइट हो सकता है वॉइड में हो रही हो, जो कि हमें लोकी के सीजन वन में देखने के लिए मिला था at the end of time, और फिर शायद दोनों एक हो भी जाएंगे एक मेन विलन से लड़ने के लिए। अब ये मेन विलन या तो कैसेंड्रा नोवा हो सकती है या फिर ये मेन विलन डॉक्टर डूम हो सकता है। जहां तक लग रहा है क्राउन फेम एमा कॉरिन्स एक मेजर कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, तो हो सकता है ये कैसेंड्रा नोवा ही हो। अब जिनको ये नहीं पता कि कैसेंड्रा नोवा कौन है या डॉक्टर डूम कौन है, तो वो लोग मूवी के लिए वेट करो, सो दैट मूवी के लिए भी एक्साइटमेंट बनी रहे। बाकी आपको ओवरऑल teaser कैसा लगा वो भी आप comment करके बता सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि x men यूनिवर्स या mcu यूनिवर्स की सारी मूवीज का एक शॉर्ट समरी टाइप मिल जाए आपको, तो वो भी आप comment करके जरूर बताना। उस पर हम कोशिश करेंगे कि हाँ एक शॉर्ट क्रिस्प वीडियो आपको मिल सके, जिससे इन यूनिवर्स को समझने के लिए आपको टाइम और एफर्ट दोनों कम लगे। तो बस अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो का कॉन्सेप्ट पसंद आया, ऐसा कंटेंट पसंद करते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
For granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believe.